Hello students, welcome to Roshan ki class YouTube channel. Students, आप सभी का जो डीएलएड फ़र्स्ट सेमेस्टर है या फिर डीएलएड थर्ड सेमेस्टर है, उसकी परीक्षाओं की तिथि घोषित हो चुकी है। आप लोगों के इन्फॉर्मेशन के लिए ये वीडियो बनाई जा रही है कि आप लोगों को अगर अभी भी ना पता हो कि आप लोगों की एग्जाम डेट कब से है, तो आप लोगों को पता चल जाए। इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को ये बताने का प्रयास किया जाएगा, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन पहुँचाने का प्रयास किया जाएगा। आप लोग डीएलएड फ़र्स्ट सेमेस्टर में हैं, जिसको पहले बीटीसी कहा जाता था, या फिर थर्ड सेमेस्टर में है, तो आपकी परीक्षाएँ कब से होनी है, किस किस दिन होनी है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आज के इस वीडियो में आप लोगों को मिल जाएगा। और ये आपका जेन्युइन न्यूज़ है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पीएनपी का पूरा यहाँ पे उसकी वेबसाइट पे जाएंगे तो ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी, जिसमें आपको एक एक चीज़ बताया गया है, एक एक इन्फॉर्मेशन बताया गया आपके डीएलएड फ़र्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम से रिलेटेड और थर्ड सेमेस्टर से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और ऐसी इन्फॉर्मेशन अगर आप लोग डेली बेसिस पे चाहते हैं तो Roshan Ki Class YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो परीक्षा नियामक प्राधिकारी हैं पीएनपी के सचिव, इन्हों इनके द्वारा ये यहाँ पे बताया गया है कि ये देखेंगे आपका डेट है 19 जुलाई 2024 का। तो इसमें आपका सारा इन्फॉर्मेशन बताया गया है कि आप लोगों का कब से एग्जाम होना है, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे विषय है डीएलएड प्रथम एवं तृतीय सेमेस्टर परीक्षा 2024 आयोजित किए जाने हेतु परीक्षा केंद्रों की सूची उपलब्ध कराए जाने से संबंधित संबंध में, यानी कि आपका जो ये परीक्षा है इससे रिलेटेड यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। और यहाँ पे देखिए आपका डेट आ चुका है, डीएलएड फ़र्स्ट सेमेस्टर का यहाँ पे लिखा गया है, डीएलएड बीटीसी प्रथम सेमेस्टर का यहाँ पे लिखा गया आठ से लेके दस अगस्त के बीच में आठ, नौ और दस अगस्त को आपका यहाँ पे डीएलएड फ़र्स्ट सेमेस्टर का पेपर होने वाला है। फिर आपका ग्यारह तारीख को गैप होगा और बारह, तेरह, चौदह को आपका यहाँ पे पेपर होने वाला है तृतीय सेमेस्टर का। ठीक है, आठ, नौ, दस आपका डीएलएड फ़र्स्ट सेमेस्टर का, ग्यारह को गैप होगा क्योंकि ग्यारह को ग्यारह अगस्त को आपका संडे है, रविवार है, और बारह, तेरह, चौदह को आपका फिर डीएलएड थर्ड सेमेस्टर का आपका पेपर नियोजित किया गया है। पहली बार ऐसा हो रहा है कि डीएलएड के पेपर में एक दिन का गैप मिल रहा है, नहीं तो पूरे हफ्ते होता था, सोमवार से लेकर शनिवार के बीच में ये पूरे एग्जाम कराए जाते थे, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ कि उसमें एक दिन का गैप मिला है। तो इसको यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा कि आप अगर पहले सेमेस्टर में हैं, प्रथम सेमेस्टर में हैं, तो आपका एग्ज़ाम आठ, नौ, दस को होगा और तृतीय सेमेस्टर में है तो आपका एग्ज़ाम बारह, तेरह, चौदह तारीख को होगा। ठीक है, और यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन दी गई है, यहाँ पे देख सकते हैं आप परीक्षा केंद्र से संबंधित। परीक्षा केंद्र निर्धारित किए जाने का दायित्व तो संबंधित जनपद के जिला विद्यालय निरीक्षक एवं उप शिक्षा निदेशक, प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान का संयुक्त रूप से होगा। यानी कि जो भी केंद्र आपके आयोजित होंगे आपके जिला में, वो इन लोगों का कार्य होगा कि वो लोग यहाँ पे आपका सेंटर बनाएंगे। नेक्स्ट है, परीक्षा केंद्र यथासंभव जनपद मुख्यालय पर उपलब्ध हो, यानी कि जो जनपद का मुख्यालय हो वहाँ पे उपलब्ध हो, नहीं तो आसपास से जो और सेंटर बन सकते हैं जहाँ पे अभ्यर्थियों को पहुँचने में सुविधा हो, असुविधा ना हो, वहाँ पे सेंटर बनाया जाएगा।
परीक्षा केंद्र की न्यूनतम धारक क्षमता 500 होनी चाहिए, यानी कि कम से कम 500 वहाँ पे स्टूडेंट परीक्षा दे सकें तथा निर्धारित केंद्रों पर परीक्षार्थियों के बैठने की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। परीक्षा केंद्र अच्छी ख्याति वाले राजकीय अशासकीय सहायक सहायता प्राप्त इंटर कॉलेजों को ही निर्धारित किया जाएगा। ये परीक्षा केंद्र से संबंधित है, ये आप लोगों से रिलेटेड नहीं है, लेकिन हाँ आप लोगों से रिलेटेड इसलिए यहाँ पे मैं बता रहा हूँ कि परीक्षा केंद्र जो बनाए जाएंगे वो आपके आसपास ही ज़िले में बनाए जाएंगे, ऐसा नहीं कि दूर दराज गाँव में बना दिया जाएगा। जो शहर के आसपास होंगे वही परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे जहाँ पे आप लोगों का पहुँचना आसानी से आप पहुँच सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग तैयारी में लगे रहिए। आप लोगों की क्लासेस डेली बेसिस पे हो ही रही हैं शाम के सात बजे, मैथ की क्लासेस इस समय चल रही हैं, उसको भी मैं कोशिश ये करूँगा कि आपके एग्जाम के पहले पूरा कोर्स कंप्लीट करा के आप लोगों का रिपीट रिवीजन बैच भी वहाँ पे चला दूँ। एक ही दो वीडियो में मैं सारे चैप्टर्स के क्वेश्चन आपको रिवाइज करा दूँ मैराथन क्लास लेके। तो आप लोगों को अगर मैराथन क्लास लेनी है तो आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आप लोगों को किस विषय की मैराथन क्लास लेनी है। मैथ के तो मैं चलाऊँगा ही चलाऊँगा, मैथ और साइंस की, और कंप्यूटर की क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं साइंस और कंप्यूटर की, उसके भी देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो, आज का इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और ऐसी वीडियो अगर आप लोग डेली बेसिस पे देखना चाहते हैं, आप डीएलएड के प्रथम सेमेस्टर से लेकर चतुर्थ सेमेस्टर तक की पूरी तैयारी करना चाहते हैं तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल आपके लिए लाभदायक ज़रूर होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इस वीडियो की पीडीएफ अगर आप लोगों को चाहिए तो आपको मैं यहाँ पे Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूँगा, वहाँ से जाके आप बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।